नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study for UPSC PCS में स्वागत है। 68 bpsc pt जो 12 फरवरी को होगा उसको लेकर थोड़ा सा आज हम लोग बातचीत करेंगे। और इससे पहले भी मैंने कई सारे गाइडेंस वीडियो बनाए हैं, मैं जनरली नहीं बनाता हूँ क्योंकि ये सही नहीं होता। इससे अच्छा होता है कि आप कंटेंट प्रोवाइड करवा दें बच्चों को, तो मैं कंटेंट ही प्रोवाइड करवाता हूँ, एमसीक्यू लाता रहता हूँ, गाइडेंस वीडियो कभी कभार ही लाता हूँ और बीच बीच में ही लाता हूँ क्योंकि कभी कभी ज़रूरी हो जाता है। ओके, तो आज हम लोग किस किन चीज़ों पर बात करेंगे? तो सबसे पहला चीज़ होगा आज की टेस्ट सीरीज़ में कितना स्कोर होना चाहिए जो आपका सेफ माना जाता है, कितना आपका स्कोर मिनिमम बनना ही चाहिए जब आप टेस्ट सीरीज़ को लगाते हैं तो उससे कम तो बनेगा है तो खतरे की घंटी हो जाती है थोड़ी सी। दूसरा हम लोग आज बात करेंगे कि Revision का सही प्रोसेस क्या होता है, और तीसरा हम लोग बात करेंगे कि सवालों को जो नेगेटिव मार्किंग के साथ इस बार आएगा उसको किस तरह से ह, आ, मतलब हल किया जाएगा। और अगर एलिमिनेशन मेथड में कुछ सवाल आते हैं, स्टेटमेंट वाले कुछ सवाल आते हैं जो पिछली बार ही पूछे गए थे, history में भी दो तीन सवाल थे और साइंस के भी एक दो सवाल पूछे गए थे स्टेटमेंट वाले। और सिक्सटी सेवेंथ BPSC जो आठ मई को हुआ था उसमें भी ज्योग्राफी से सवाल पूछे गए थे स्टेटमेंट वाले। तो स्टेटमेंट वाले सवालों में अगर आपको दिक्कत आती है तो उसकी बातचीत भी हम लोग करेंगे, और ये भी करेंगे कि अभी आपको क्या पढ़ना चाहिए, कैसे किस तरह का प्रोसेस होना चाहिए अभी आपके पढ़ाई का। और मैथमेटिक्स के कुछ टॉपिक पर हम लोग मतलब बता दूँगा मैं, ऐसा नहीं है कि मैं जो बताऊंगा उसी से आएगा, लेकिन इन इन टॉपिकों से मैक्सिमम टाइम सवाल पूछे जाते हैं, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और पीटी के मुख्य रूप से बात कर रहे हैं, मेंस की बात बिल्कुल नहीं करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले चलते हैं कि मैं आपको दिखाता हूँ कि आज हम लोग क्या देखेंगे आगे जाकर। आगे जाकर मैं आपको एलिमिनेशन मेथड बताऊंगा और किन सवालों पर एलिमिनेशन लग सकता है उन चीज़ को मैं आपको बताऊंगा, और किन सवालों पर बिल्कुल भी एलिमिनेशन नहीं लगाना चाहिए उस पर भी बात करेंगे हम लोग। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग टेस्ट सीरीज़ पर। देखो, टेस्ट सीरीज़ अगर जब तक इसमें BPSC में निगेटिव मार्किंग नहीं आया था तब तक टेस्ट सीरीज़ का उतना इम्पोर्टेंस नहीं रह गया था। हाँ, लेकिन प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ होता है। टेस्ट सीरीज़ का दो मकसद होता है, एक होता है प्रैक्टिस, दूसरा होता है Revision. ओके, इन्हीं दो मकसद को लेकर हम लोग टेस्ट सीरीज़ को हल करते हैं। तीसरा और कोई मकसद नहीं होता है। एक मकसद ये हो सकता है, चांसेस इसका बहुत कम होता है, लेकिन होता है कि टेस्ट सीरीज़ से आपके सवाल आ जाएं एग्जाम में डायरेक्ट, है ना, तो बहुत ही अच्छी बात होती है। इसके लिए क्या ज़रूरी होता है कि टेस्ट सीरीज़ में जो उन सवालों को आपने हल किया है उन सवालों के कॉन्सेप्ट पर फोकस किए जाएं। जैसे साइंस का कोई सवाल आपने हल किया तो उसके एक्सप्लेनेशन को पढ़िए, और किसी भी जो एक्सप्लेनेशन होता है उसको इस तरह से नहीं पढ़ना है कि ये आएगा तभी हम इसको हल करेंगे, उससे सवालों को आपको जोड़ने आना चाहिए, है ना। तो इसलिए टेस्ट सीरीज़ का दो ही मकसद होता है, एक Revision होता है, दूसरा प्रैक्टिस होता है। तो टेस्ट सीरीज़ में जब आप हल करते हैं तो इस बार आपको हल करते समय नेगेटिव मार्किंग का ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज करते हैं कि हम 150 के 150 सवाल अभी भी हल कर रहे हैं, तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको बचना चाहिए। 150 सवाल अगर आप हल करके आएंगे एग्जामिनेशन में तो आपके सेलेक्ट होने के चांस कम हो जाते हैं अगर गलत ज़्यादा आपने कर दिया तो।
तो इस आदत को अभी भी आपको सुधार लेना चाहिए। जितने सवाल आते हैं पहले उनको हल कीजिए। 150 सवालों में से मान लो आपने 80 सवाल हल किए, सबसे पहले 80 में आप श्योर हो। उसके बाद से 20 से 30 से 40 सवालों में लोग रिस्क लेते हैं, तुक्का नहीं रिस्क लेते हैं, जहाँ पर आपको अपने जो आपने पढ़ाई की है उसके आधार पर ऑप्शंस को सेलेक्ट करने होते हैं कि हाँ ये ऑप्शन मेरे हिसाब से सही हो सकता है, और वहाँ पर थोड़ा सा ढंग से लगाना होता है। ऐसे नहीं कि जय माता दी रॉक करके ए बी सी डी में से कोई एक को मार दिया, इस तरह से नहीं करना होता है। तो इस यही मेन मकसद होता है कि सवालों को करने का प्रैक्टिस हो जाए कि किस तरह से सवालों को हल किया जाता है। मुख्य मकसद यही होता है। दूसरा क्या मकसद होता है? दूसरा होता है Revision. जैसे के बी सी नैनो से या बी पी एस सी बिहार समग्र जो दृष्टि की है उससे हमने बी पी एस सी के लिए पढ़ लिया बिहार समग्र। अब उसका रिवाइज करना है तो उसके रिवाइज के लिए एम सी क्यू लगाइए। तो एम सी क्यू के लिए टेस्ट सीरीज बेस्ट होता है। टेस्ट सीरीज से, घटना चक्र से, लूसेंट से, यही तीन बुक से तो एम सी क्यू लगाना होता है। तो आपको जब एम सी क्यू लगाते हैं तो क्या होता है, ऑप्शन याद रह जाते हैं कि किसका कौन सा ऑप्शन होगा किसका नहीं, इसलिए भी टेस्ट सीरीज ज़रूरी होता है। अब आते हैं कितने मार्क्स आने चाहिए, कितने नहीं मार्क्स आने चाहिए। ज़्यादा देर नहीं बात करेंगे, आप लोगों को पढ़ना चाहिए, अभी ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करना चाहिए, इस तरह के वीडियोज़ कम देखने चाहिए, लेकिन ज़रूरी हो जाता है कभी-कभी। टेस्ट सीरीज़ में अगर आपके 85 से लेकर 100 के बीच में मार्क्स बन रहे हैं तो सही है, इससे ये अच्छा मार्क्स है, बुरा नहीं कहूँगा। अगर 100 प्लस में आप जा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। 85 से अगर आप नीचे हैं तो आपके लिए ख़तरे की घंटी है, संभल जाना चाहिए आपको, है ना, नहीं तो मुश्किल हो जाएगा एग्जामिनेशन में। अगर bpsc cut off की बात करें, अड़सठवीं बीपीएससी का कट ऑफ मुझे नहीं पता है, किसी को भी नहीं पता है, सब लोग यही गेस कर रहे हैं कि 100 प्लस माइनस पाँच जा सकता है, यानी कि 95 से 105 के बीच में इसका रेंज रह सकता है इस बार के कट ऑफ का। अब ये डिपेंड करता है कितने बच्चे एग्ज़ाम देने जाते हैं। अगर एसडीएम की सीट नहीं आएगी तो मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट एग्ज़ाम देने नहीं जाएंगे, तो इसलिए कट ऑफ का भी नहीं डिसाइड है। लेकिन आपके अगर 85 से लेकर 100 के बीच में टेस्ट सीरीज में मार्क्स बन रहे हैं विथ negative Marks तो अच्छा मार्क्स है, आप घबराइए मत, आपको एग्ज़ाम देना चाहिए, अच्छे मार्क्स हैं आपको। आपको Revision को और बढ़ाना चाहिए। Revision कैसे बढ़ाया जाता है? जैसे डेढ़ सौ सवालों को आपने हल किया, मैथमेटिक्स इंक्लूड करके मैं कह रहा हूँ, साइंस में आपके गलत हो रहे हैं मान लो ज़्यादा सवाल, साइंस में आपने बीस सवाल हल किए जिसमें से मात्र पाँच ही सही हुए, बाकी पंद्रह गलत हो गए, तो यहाँ पर आपको Revision बढ़ा देना चाहिए अपना। इस चीज़ का Revision आपको बार बार करनी चाहिए। पहले जो भी बुक आपने पढ़ा है, अभी तो बोलने का समय नहीं है कि कौन सा बुक पढ़िए, जो भी बुक आपने पढ़ा है उसको फिर से पढ़ के रिवाइज़ कर लेना चाहिए दो दिन, तीन दिन, चार दिन में, और करना ही पड़ता है। अगर पास होना है तो मेहनत ही करना पड़ता है, और कोई चारा नहीं होता है, कोई शॉर्टकट नहीं होता है। तो ये एक मुख्य काम होता है रिवाइज़ करने का। अगर किन्हीं का history में गलत हो रहा है तो उसको पढ़ लीजिए एक बार, उसको रिवाइज कर लीजिए, बस यही तो होता है ना। उसके एमसीक्यू को बार बार कीजिए। अगर बिहार स्पेशल में history की बात करूँ तो बिहार स्पेशल history के लिए केवल और केवल अगर आप प्रीवियस ईयर करके जाते हैं घटना चक्र से, प्रीवियस ईयर जो बिहार स्पेशल जो बीपीएससी प्रीवियस ईयर कह रहा हूँ मैं, वो भी अगर करके जाते हैं तो बिहार स्पेशल history में कोई भी गलत सवाल गलत नहीं होंगे आपके, कोई भी सवाल गलत नहीं होते। एक्चुअली में history में ही जितने सवाल पूछे जाते हैं सारे मैक्सिमम प्रीवियस ईयर से ही पूछे जाते हैं। तो history वगैरह का तो टेंशन लेना नहीं है। अब आते हैं साइंस पर। साइंस के लिए मैंने बहुत पहले ही बताया था कि लूसेंट आपको एमसीक्यू करना चाहिए और घटना चक्र से एमसीक्यू करके उसका एक्सप्लेनेशन पढ़ना चाहिए। तो इन दोनों का मैंने बता दिया है। ज्योग्राफी के लिए भी यही चीज़ें फॉलो करना है आपको। मुख्य रूप से पहले बुक जो आपने पढ़ा है, मैंने बुक भी बताया था, उसको रिवाइज़ कीजिए और उससे जुड़े हुए एमसीक्यू लगाना है आपको। टेस्ट सीरीज अगर आप लगा रहे हैं तो कम से कम तीन बार, तीन बार ज़रूर लगाना चाहिए। जितना भी टेस्ट आपने लगाया है तीन बार कम से कम लगाइए। करंट अफेयर की बात करते हैं अब हम लोग। करंट अफेयर में मैंने नेशनल इंटरनेशनल जो है इसके लिए दो बुकें मैंने करवाई है। एक एसपीडी बिहार करवाई, एसपीडी करवाई है जनवरी में, अभी 600 सवाल हमने किए हैं, और उसके बाद से एडुटेरिया का हमने 15 सेट किया था। इन दोनों को अच्छे से रिवाइज़ कीजिए, इसी में से मैक्सिमम सवाल आपके टकराएंगे। बिहार स्पेशल की बात करें तो बिहार स्पेशल के लिए मैंने बिहार एसपीडी करवाया हुआ है। और कौन सा बुक कराया, कराया हमने, अभी करवा रहा हूँ मैं रजनीश कुमार की जो बुक आती है उसके ढाई सौ एम सी क्यू। और भी कोई अगर बुक आता है बिहार स्पेशल के लिए तो उसको भी मैं करवा दूंगा इससे पहले। तो इन्हों को बस आपको तीन बार कम से कम रिवाइज़ ज़रूर करना है। एक एक बार करके जाएंगे तो आप गलत कर देंगे एग्जाम में, इतना मुझे पता है, गलत ही होगा अगर आप एक एक बार करके जाएंगे तो। और निगेटिव मार्किंग है, पांच ऑप्शन में से चुनना है, ये सबसे बड़ी कठिनाई आएगी इस बार। ई ऑप्शन भी है और निगेटिव मार्किंग भी है, ये अपने आप में एक डिजास्टर साबित होगा। तो इसलिए रिवाइज़ करके जाना है बार बार ताकि गलत ना हो वहाँ पर। ओके, अब हम लोग आते हैं कि सवालों को किस तरह से हल किया जाता है, इस चीज़ को दिखा देता हूँ मैं। जैसे एलिमिनेशन मेथड की जो मैं बात करता हूँ उसकी बात करते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पर देखते हैं इस सवाल को, और इसमें क्या है, स्टेटमेंट वाले सवाल है। पहले ही मैं कंडीशन अप्लाई कर देता हूँ। स्टेटमेंट वाले सवालों में एलिमिनेशन मेथड लग सकता है। वन लाइनर वाले सवालों में एलिमिनेशन मेथड लगाना बहुत मुश्किल होता है। इसको पढ़ते हैं, मान लो किसी को नहीं भी आता है कुछ, बेसिक बेसिक नॉलेज के आधार पर हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्या है कि हैदर अली और टीपू के समय मालाबार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियासत के नियंत्रण में था। एक पल को मान लो कि मुझे ये पता है या नहीं पता है, छोड़ दो। टीपू सुल्तान को शेरो मैसूर, शेरे मैसूर कहा जाता था। अगला क्या है कि टीपू सुल्तान ने अपने सेना के औद्योगिकरण के लिए डचों की सहायता ली थी। आपने अगर टीपू सुल्तान को थोड़ा भी पढ़ा होगा आपको पता होगा कि डचों से नहीं, फ्रांसीसियों के जो जैकोबियन क्लब था उनका सदस्य था टीपू।
और फ्रांसीसियों के जो फ्रांसीसी क्रांति था उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित था वो। इस तरह की चीज़ें अगर आपको थोड़ा सा भी याद होगा तो क्या हमें याद रहता है कि नहीं, डच तो नहीं हो सकता, यानी कि तीसरा ऑप्शन तो गारंटेड गलत होना चाहिए। मान लो पहला दूसरा नहीं भी पता है, एक ऑप्शन को अगर आप काटते हैं, तीसरा को तीसरा को तीसरा को काटते हैं तो आपको एक अपने आप आंसर मिल जाता है। एक दो नहीं पता होते हुए भी आप इन सवालों को अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसलिए स्टेटमेंट वाले सवाल जब आएँ तो उनको हल करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा, एलिमिनेशन मेथड से कीजिएगा कि जो ऑप्शन नहीं हो सकता उसको पहले काट दें, जो ऑप्शन होगा वो अपने आप निकल के आ जाता है। कई बार ये सौ सवाल अगर आते हैं तो उसमें से सत्तर ऐसे सवाल होते हैं जिनमें एलिमिनेशन मेथड लग जाता है स्टेटमेंट वालों में, अगर आ, सही से लगाया जाए तो। तीस सवाल ऐसे होते हैं जिनमें नहीं लगते हैं। और बीपीएससी में बहुत कम एलिमिनेशन वाले स्टेटमेंट वाले सवाल आते हैं, पाँच से या ज़्यादा से ज़्यादा दस सवाल आ जाएगा आपको पूरे पेपर में देखने को मिल सकता है। दूसरा मैं एक और दिखाता हूँ, इसी तरह का सवाल है, बक्सर के युद्ध के बारे में है ये कि यह युद्ध कंपनी और मीर जाफर के मध्य लड़ा गया था। इस युद्ध में कंपनी की जीत के बाद मीर कासिम को नवाब बनाया गया था। मीर कासिम को नवाब बनाया गया था, मीर कासिम ही तो बक्सर के युद्ध में शामिल था, है ना। तो दूसरा तो गारंटेड गलत होगा, यानी कि दूसरा को भी अगर आप काट देते हैं तो आपको अपने आप आंसर मिल जाता है तीसरा वाला। तीसरा हमें नहीं पढ़ना, पाँच लाख था या छः लाख था या दस लाख था, नहीं पता हमें तीसरा स्टेटमेंट में क्या है, सही है गलत है। तो इस तरह से एलिमिनेशन मेथड काम आता है। कहाँ पर ये मेथड काम नहीं करता है, अब उस चीज़ पर चलते हैं। बिल्कुल बारीकी से पढ़ना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर करके कोई भी फेक चीज़ें नहीं पढ़नी चाहिए कभी भी। अगले पर चलते हैं, दिखाता हूँ मैं कहाँ पर नहीं काम करता। जैसे ये सवाल है, आज ही मैंने ये एमसीक्यू करवाया है बिहार स्पेशल में, आप करके कर सकते हो उसको जाकर, कि 20 दिसंबर 2022 को प्रधानमंत्री जी के आर्थिक सलाहकार परिषद के द्वारा जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक में बिहार का एसपीआई स्कोर क्या है, सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में बिहार का स्कोर क्या है। अगर आपको नहीं पता है ये सवाल तो आप इसको कुछ भी कर लें, आप इसको नहीं कर सकते हैं, कोई भी एलिमिनेशन मेथड कुछ नहीं लगा सकते हैं। ऑप्शन भी इतने करीबी हैं कि आप उसमें से कोई सा भी सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह के सवालों को स्किप कर देना चाहिए। अगर नहीं पता हो तो ये आपका negative Marks लगा सकता है, खा जाएगा आपका एक नंबर, एक बटा चार नंबर। तो इस सवालों में कोई एलिमिनेशन मेथड नहीं लगता है, कोई ना तो कोई तुक्का लगता है, कुछ भी नहीं। पता है तो कर ले जाएंगे, नहीं पता है तो नहीं कर सकते हैं, है ना। इसी तरह से अगला सवाल है कि 20 दिसंबर को जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक को देश में बिहार का रैंक क्या है। तो अब इसमें आप हल कीजिए, नहीं कर सकते हैं, अगर पता होगा तो ही कर सकते हैं। इसलिए करंट अफेयर और जो सवाल होते हैं, डेटा आधारित जो सवाल होते हैं, जिसमें डेटा पूछा जाता है और जिसमें फैक्ट पूछे जाते हैं, आंकड़े पूछे जाते हैं, अगर आपको पता है, अगर आपने पहले सुना है, थोड़ा भी दिमाग में आ रहा है, तो उस पर आप रिस्क लीजिए। मान लो आपको कन्फ्यूजन होता कि छत्तीस रैंक है या पैंतीस रैंक है, तो आप इसमें रिस्क ले सकते हैं। लेकिन आपको यही नहीं पता कि एसआईपी है क्या, इसमें बिहार को कौन सा रैंक दिया गया, टॉप किया है कि नीचे से आया है, तो आप इस सवाल को हल करने से बचिए थोड़ा सा, ये निगेटिव मार्क आपका लगा देगा। समझ में आ रही होगी बात। इसी तरह से ये सवाल भी है कि समावेशी विकास के मामले में देश में वर्ष 2022 में का सर्वाधिक सुधार वाला या रैंक वन वाला राज्य कौन सा है? समावेशी विकास में सबसे ज़्यादा सुधार किस राज्य में हुआ है? यूपी, मध्य प्रदेश, बिहार, असम। तो अब यहाँ पर आपको देखना है कि किस राज्य में सबसे ज़्यादा सुधार हुआ है। नहीं पता है तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए इस तरह के सवालों को, है ना। तो ये मैंने दिखा दिया है कि किस तरह के सवालों को। अब इसी तरह से मान लो एक सवाल और होता, एक सवाल और मैं हल करवाता हूँ आपसे, तो आपको खुद समझ आ जाएगा और भी चीज़ें बारीक क्लियर हो जाएगा। मान लो आपको पता होता कि जो कांग्रेस का विभाजन है नरम दल गरम दल में, वो कब हुआ है, ये आपसे पूछा जाता कि कब हुआ है कांग्रेस का विभाजन। उसमें चार ऑप्शन दिए रहते, एक दिया रहता है 1910, एक दिया रहता 1907, एक दिया रहता 1901, एक दिया रहता 1905। अब अगर आपने मॉडर्न history थोड़ा भी पढ़ा होगा तो आप, आपको याद होता है कि 1910 में तो नहीं हुआ था, 1910 से पहले ही विभाजित हो गया था, 1901 में भी नहीं हुआ था, ये तो बहुत जल्दी हो गया, उस समय कांग्रेस का कहाँ से विभाजन हो जाएगा। 1905 में तो स्वदेशी आंदोलन वगैरह चल रहा था, इसमें तो साथ ही साथ थे, और स्वदेशी आंदोलन के मुद्दे पर ही विभाजन हुआ था, तो हो सकता है कि 1907-8 के आसपास विभाजन हुआ हो। इस तरह के सवालों में आप रिस्क लेकर थोड़ा सा एलिमिनेशन मेथड लगा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा मदद मिल जाएगा निगेटिव मार्क को हटाने में और थोड़ा सा रिस्क लेने में। देखो सवाल ऐसे ही हल किए जाते हैं, जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हो तो नहीं होता है ऐसा कि कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको 120 120 करके आएगा और सारे उसके सही हो जाएं। सारे तिकड़म लगाने पड़ते हैं, तो तिकड़म लगाने का सही तरीका भी होता है, ओके। तो इस तरह से अभी आपको करना चाहिए। अब आते हैं कि अभी हमें किन चीज़ों पर कंसंट्रेट करना चाहिए एग्जाम को लेकर। एलिमिनेशन भी बता दिया मैंने, टेस्ट सीरीज़ पर भी बात कर ली हमने, Revision पर भी बात कर लिया। अब आते हैं किन चीज़ों पर। तो अभी आपको मुख्य रूप से फोकस करना चाहिए उन सब्जेक्ट पर जिनमें आपके स्कोर कम बनते हैं जब आप टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करते हैं, या जिनमें आपको सवाल दिक्कत ज़्यादा आती है सवालों में। तो उस तरह के सब्जेक्ट पर आप बार बार रिवाइज़ कीजिए, उसको जितनी बार हो सके रिवाइज़ कीजिए। दस घंटे भी कम पड़ते हैं अगर Revision में तो और ज़्यादा बढ़ा लीजिए। पीटी अगर पास करना है तो पीटी थोड़ा सा टफ होगा, ये सच्चाई है इस बार का। ई ऑप्शन के साथ पांच ऑप्शन में से एक सेलेक्ट करना नेगेटिव मार्किंग में, ये थोड़ा सा टफ होगा। जिन लोगों ने एसआई वगैरह का एग्ज़ाम दिया है या जो यूपी का एग्ज़ाम देते हैं उनके लिए थोड़ा सा आसान होगा, क्योंकि इन्होंने नेगेटिव मार्किंग पहले झेला हुआ है। अगर आपने negative Marks पहले नहीं झेला है तो थोड़ा सा आपको सवाल को करने में सुधार करना चाहिए, किन सवालों को करना है, किसे छोड़ना है, ये आपको खुद से सीखना चाहिए अभी ही, एग्ज़ाम से पहले ही।
अब मैथमेटिक्स की बात करेंगे, उसके बाद वीडियो ख़त्म कर देंगे, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा आज का। अब आते हैं कि मैथमेटिक्स में किन किन टॉपिक पर सवाल आते हैं। दस ही सवाल पूछे जाते हैं। हो सकता है बीपीएससी का मूड चेंज हो, बीस भी पूछ ले, उस पर डिपेंड करता है, हम टोक भी नहीं सकते उसको तो इस चीज़ के लिए। दस सवाल पूछे जाते हैं। दस सवाल पहले मायने नहीं रखता था, क्योंकि पहले लोग तुक्का मार के आ जाते दस में दस में, जिनको नहीं आता था वो, जिनको आता था उनके लिए तो बहुत ही स्कोरिंग था ये। तो मान लो उसमें से तीन भी सही हो गया तो बोलते थे चलो थैंक यू, सात गलत भी हो गए तो कोई बात नहीं। अब आप तुक्का नहीं मार सकते इन दसों में। तो कौन कौन से टॉपिक ऐसे हैं हॉट टॉपिक जिनसे पूछा जाता है, और मैं ऐसा कोई गारंटी नहीं ले रहा हूँ कि इसी टॉपिक से पूछेगा, बगल भी आ, मतलब बदल भी सकता है टॉपिक, लेकिन इनसे बराबर पूछे गए हैं। एक है परसेंटेज का टॉपिक, एक है आपका क्रय विक्रय का टॉपिक, लाभ हानि जिसको बोलते हैं, ब्याज मूलधन का जो टॉपिक होता है उससे पूछा जाता है, टाइम डिस्टेंस से पूछा जाता है सवाल, उसके बाद से क्लॉक से सवाल पूछे गए हैं, परसेंटेज से सवाल पूछा गया है, है ना, और समय दूरी से सवाल पूछा गया है। तो इन चीज़ों से सवाल पूछे गए हैं। तो इन टॉपिक पर आप तैयार करके जाइए। फॉर्मूले होते हैं, नॉर्मल नॉर्मल फॉर्मूले होते हैं, जिनका मैथमेटिक्स कमज़ोर है कम से कम फार्मूला तो याद करके जा ही सकते हैं और हल कर सकते हैं। वहाँ पर रीजनिंग नहीं, क्वांट का मुख्य रूप से पूछा जाता है, क्वांट के बहुत सारे टॉपिक पूछे जाते हैं, जो परसेंटेज और बेसिक मैथमेटिक्स होता है, नंबर सिस्टम वगैरह से भी पूछ ले तो कोई हर्ज नहीं है। ओके, तो यही था मुख्य रूप से आज का वीडियो कि सवालों को किस तरह से हल करना है, टेस्ट सीरीज़ में कितना स्कोर आना चाहिए आपका, और Revision किस तरह से करना है, और अभी क्या करना चाहिए, कौन सा आपका अभी स्ट्रैटेजी होना चाहिए। एक ही स्ट्रैटेजी होना चाहिए, जितना ज़्यादा आप Revision कर सकते हैं कीजिए, इसी से आपका सिलेक्शन होता है और कोई भी मेथड नहीं होता है सिलेक्शन का। ठीक है, और किसी चीज़ पर कोई वीडियो चाहिए हो आपको तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं बना दूंगा डिटेल में। थैंक यू सो मच आप सभी का।